नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका News World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा।
और मैं हूं आपके साथ कावेंद्र चौहान। देश में सबसे बड़ा मुद्दा अभी भी किसान आंदोलन ही बना हुआ है। किसान दिल्ली की सीमाओं पर डटे हुए हैं, सरकार से वार्ताओं का दौर भी जारी है जो कि विफल हो रही है। आज माने गुरुवार को सिंघू बॉर्डर के पास एक मंत्रम रिजॉर्ट है, वहां पर Delhi Police और किसान नेताओं के बीच वार्ता हुई। वार्ता विफल रही। विफल क्यों रही? विफल इसलिए रही कि किसान जो हैं वो कह रहे हैं कि आउटर रिंग पर उनको ट्रैक्टर रैली जो करना चाहते हैं उनको करने दी जाए, लेकिन Delhi Police अपनी बात पर अड़ी हुई है। Delhi Police इस पे कानून व्यवस्था का हवाला दे रही है। तो इसको लेकर अभी जो स्थिति है वो जस की तस बनी हुई है और कुछ भी निकलकर बाहर नहीं आया है। तो ये जो वार्ताएं जो विफल रह रही हैं, तो वार्ताएं हो क्यों रही हैं जब विफल ही होना है?
जी।
क्योंकि लोग भी तमाम पूरी पूरा देश देख रहा है, पूरा देश इस चीज को, तस्वीर को घर से बैठकर देख रहा है, अखबारों में पढ़ रहा है, दूर से पूरा देश देख रहा है कि जो वार्ताएं हो रही हैं, वार्ताओं को तो निष्कर्ष निकलना चाहिए।
हम्म।
ये वार्ताओं का फिर मतलब क्या होता है?
जिस तरीके से पुलिस से भी वार्ता हुई है, ऐसे में पुलिस द्वारा ये भी कहा गया है कि आप रैली निकाल सकते हैं, लेकिन एक एक्सप्रेसवे, एक सिलेक्टेड एक्सप्रेसवे उनको दिया जाएगा, उस पर ही वो रैली निकाल सकते हैं। 26 जनवरी को ट्रैक्टर रैली निकालने की यहाँ पर बात की जा रही है, लेकिन ऐसे में कानून व्यवस्था किस तरीके से सुचारू रूप से शुरू करनी होगी और सही तरीके से की जाए कि ट्रैक्टर रैली अगर होती है, क्योंकि किसान पीछे नहीं हटेंगे, सरकार पीछे नहीं हटेगी, तो पुलिस को स्थिति संभालनी पड़ेगी, क्योंकि सीजीआई ने साफ तौर पर इस बात का जिक्र कर दिया है कि हम लोग बीच में नहीं आएंगे।
बिल्कुल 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 बिल्कुल
अब Delhi Police ये तय करेगी कि ट्रैक्टर रैली कहां पर होगी, किस तरीके से की जाएगी और कैसे होनी है। लेकिन अगर ने, किसान नेताओं की बात करते हैं तो बार बार वो ये कह रहे हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए हम पीछे नहीं हटने वाले।
जी बिल्कुल, जिस तरीके से कानून व्यवस्था भी एक सवाल है, क्योंकि पुलिस जो है वो कह रही है कि हम नहीं संभाल पाएंगे। अब पुलिस जब किनारा कर लेती है तो सरकार क्या करेगी इसमें?
जी। हम्म।
और फिर किसानों को भी इस चीज को समझना चाहिए। इसमें प्रद्युम्न एक बात जो मुझको लगती है वो ये है कि किसान जितनी हट पर अड़े हुए हैं उतनी भी हट नहीं होनी चाहिए, थोड़ा सा लचर रवैया भी दिखाना चाहिए।
जी। जी। हम्म।
जैसे कि पहले मांग पर अड़ गए, अब सीमाओं पर अड़ गए, अब इसके बाद वो कह रहे हैं कि नहीं हमें ट्रैक्टर रैली वही निकालनी है।
हम्म। हम्म।
देखिए प्रोटोकॉल का बहुत बड़ा हिसाब है, क्योंकि ये बहुत बड़ा कार्यक्रम होता है गणतंत्र दिवस का, पूरा हमारे देश के लिए बहुत बड़ा पर्व माना जाता है इसको।
हम्म। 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 बिल्कुल।
अब ऐसे में अगर सारे किसान ट्रैक्टर रैली करने का करेंगे तो हमने जो सड़कों पर देखा है, जब एक्सप्रेस वे पे हमने उस दिन देखा था बासठ के आसपास नोएडा 62 में, कि जिस तरीके से जो रैली थी, वो रैली नहीं दरअसल वो रैला था, वो किलोमीटर्स लंबा था, इतना लंबा था, इतना पूरा जत्था था, वो शक्ति प्रदर्शन ज्यादा महसूस हो रहा था।
हम्म। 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 जी। हम्म। वो जत पूरा जत्था था उनका। हम्म। हम्म।
तो अगर ऐसे में एक जगह से तस्वीर थी, मैं आपको बता दूं, ऐसे Singhu border, Tikri border, Chilla border, अगर तमाम बॉर्डरों के किसान ऐसा दिल्ली में कुछ करने जा रहे हैं तो ये देखने में बहुत विशालकाय लगता है। और ऐसे में बिल्कुल, और ऐसे में पुलिस कैसे संभालेगी इसको, ये पुलिस के लिए भी बहुत बड़ा सवालिया निशान है और इसमें सरकार की भी जिम्मेदारी उतनी हो जाती है।
बहुत ज्यादा भयावह स्थिति हो जाएगी। हम्म।
देखिए, कुछ अगर घटना घट जाती है तो आरोप तो सरकार पे लगेंगे, क्योंकि हम लोग जब बॉर्डर पे जाते हैं प्रद्युम्न, तो हम लोग एक चीज देखते हैं कि वहां पर जो व्यवस्थाएं हैं, किसान आंदोलन कर रहे हैं लेकिन वहां पर व्यवस्थाएं सरकार भी देख रही है कि कोई बाहर का तत्व ना आके, असामाजिक तत्व आकर वहां पर कुछ गड़बड़ तो नहीं कर रहा, वहां पर कोई बाहरी आके कुछ और तो नहीं करना चाहता।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। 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 हम्म।
देखिए, ऐसे में क्या होता है कि अगर बाहर से आकर कोई वहां पर घटना कर जाता है तो जिम्मेदारी सरकार की बनती है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो आंदोलन जरूर किसान कर रहे हैं, लेकिन उनको जो प्रोटेक्ट करने का काम, जो अपने जो सिटीजन्स होते हैं उसी तरह से यहां भी काम चल रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो सरकार के खिलाफ है किसान, लेकिन सरकार उनको प्रोटेक्ट कर रही है। सरकार पूरी नजर बनाए हुए है कि यहां पर कोई भी अप्रिय घटना ना हो, किसी भी तरीके के कुछ गलत चीज ना हो जाए, कोई बाहर का व्यक्ति आकर यहां पर कुछ ऐसा ना कर दे जिससे कुछ चीजें जो है यहां पर खराब हो जाए।
हम्म। बिल्कुल।
अब दिल्ली में जब इतनी बड़ी संख्या में किसान एक साथ पहुंच जाते हैं तो ऐसे में Delhi Police के लिए तो ये सिरदर्द नहीं, बहुत बड़ा दर्द होगा, और सरकार के लिए भी उतनी ही चिंताजनक स्थिति बन चुकी है। किसानों को थोड़ा सा अगर वो समझ जाएं इस चीज को तो ज्यादा बेहतर नहीं समझते आप?
हम्म। बिल्कुल, जिस तरीके से आपने हमारे दर्शकों तक अहम जानकारी ये पहुंचाई है, क्योंकि किसान लगातार आंदोलन कर रहे हैं, ऐसे में वो जिद पर अड़े हुए हैं। लेकिन कावेंद्र, जिस तरीके से आप जिक्र बार-बार कर चुके हैं कि उनको पीछे हटना चाहिए, तो आप ये बताइए कि जिस तरीके से उनका आंदोलन यहाँ पर लगातार जारी है, अगर वो इन चीज़ों पर अपनी सहमति दे देते हैं तो फिर आंदोलन रही किस बात का जाएगा, तो वो फिर डाउन पड़ जाएंगे। तो वो डाउन नहीं पड़ना चाहते हैं क्योंकि सरकार पीछे नहीं हट रही है, किसान फिर पीछे कैसे हट जाए। ये किसान की मैं सोच बता रहा हूं, क्योंकि जिस तरीके से वीडियो वायरल होती है या फिर किसान नेता खुद बयान देते हैं तो बार-बार यही कहते हैं कि हम कानून को वापस कराने के बाद ही घर वापस लौटेंगे।
बहुत अच्छा जिक्र किया आपने यहाँ पर, बहुत अच्छा जिक्र किया कि अगर ऐसी चीज नहीं होती, अगर अगला गियर नहीं डालते हैं तो फिर सरकार क्यों सुनेगी, क्योंकि किसान तो सड़कों पर बना हुआ है, स्थिति जस की तस है, वो वहां पर अपना खाने की व्यवस्था कर रहा है, रहने की व्यवस्था कर रहा है, सोने की व्यवस्था कर रहा है, सरकार अपने सरकारी काम कर रही है।
हम्म। जी। हम्म। जी।
तो ऐसे में फिर झटका कहां लगेगा? झटका तब लगेगा, आप बता रहे हैं कि जब 26 जनवरी को कुछ बड़ा होगा तो सरकार के दिमाग भी ठिकाने आ सकते हैं।
हम्म। जी।
लेकिन इसमें एक अहम बात यह भी है कि जब ऐसे आंदोलन हो रहे होते हैं तो ऐसा नहीं है कि स्थिति बिल्कुल सामान्य बनी हुई है।
हम्म।
आंदोलन शांतिप्रिय ढंग से चल रहा है, पूरा देश देख रहा है, माहौल बनता जा रहा है, माहौल बनता जा रहा है, संख्या बल वहां पर बढ़ता जा रहा है।
हम्म। जी।
वो शांतिप्रिय आंदोलन जरूर है, लेकिन संख्या पहले हजारों में थी, अब लाखों में पहुंच चुकी है।
हम्म।
संख्या धीरे धीरे बढ़ती जा रही है और संख्या बढ़ रही है उसी हिसाब से जो सरकार है ना उसकी हट भी धीरे धीरे कम हो रही है।
बिल्कुल।
पहले प्रस्ताव दिया प्रद्युम्न ने, पहले प्रस्ताव दिया था, प्रस्ताव देने के बाद उन्होंने कहा था हम संशोधन करेंगे।
हम्म। हम्म।
अब धीरे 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 सरकार कह रही है कि हम बात कर रहे हैं शायद इस पर, ये वो उस तरीके का माहौल हो गया है जैसे हम मार्केट में देखते हैं कि इतने पे नहीं इतने पे मान जाइए, इतने पे नहीं इतने पे मान जाइए, वही स्थिति यहाँ बनी हुई है।
हम्म। जी। जी।
सरकार अपनी तरफ से कोटेशन टाइप का देती है कि नहीं चलिए इतने कानूनों पर मान जाइए, चलिए इतने पर मान जाइए, और किसान जो है वो कहते हैं कि नहीं हम इसी पर रहेंगे।
हम्म। हम्म। जिस तरीके से आप बता रहे हैं, ऐसे में बार्गेनिंग यहां पर की जा रही है कि अगर कोई चीज 500 में है तो किसान कह रहे हैं कि हमको ये चीज 100 में चाहिए, लेकिन सरकार कह रही है कि भाई 400 में ले लो, फिर कमा के चलो भाई 300 में ले लो। तो वो स्थिति यहां पर की जा रही है क्योंकि किसान लगातार आंदोलन कर रहे हैं। ऐसे में उन्होंने कई दिन पहले इस बात का जिक्र किया था कि 26 जनवरी आ रही है और कुछ बड़ा होने वाला है, तो उन्होंने संकेत तो पहले ही दे दिए थे।
हम्म।
अब जब किसान इतनी जिद पर अड़े हुए हैं तो ये साफ तौर पर समझा जा सकता है कि वो आंदोलन तो उनका जारी रहने वाला है, लेकिन जो रैली की उनकी बात हुई है तो वो रैली से पीछे नहीं हटेंगे। और सीजीआई ने भी ये बोल दिया है, सीजीआई भी इसमें पीछे हट चुका है कि भाई अब हम इसमें कुछ नहीं बोलेंगे, इसमें Delhi Police डिसाइड करेगी और उनको पूरी खुली आजादी है कि किस तरीके से करना है, किस चीज पर रोक लगानी है, किसको गिरफ्तार करना है, कैसे कार्रवाई करनी है। जो Delhi Police की टीम बनाई गई है वो यहां पर अपनी व्यवस्था कर रही है कि अगर रैली होती है, रैली तो होनी है, ये तो 100% कंफर्म है, लेकिन किस तरीके से उसको करा जाना है कि कोई नुकसान ना हो, कोई हानि ना हो और सही तरीके से दोनों काम हो जाए, 26 जनवरी भी मन जाए, किसान की रैली भी हो जाए। सीजीआई ने यह बात पुलिस के सामने रखी कि भाई हम कुछ नहीं बोलेंगे, लेकिन Delhi Police डिसाइड करेगी। तो Delhi Police के ऊपर इतनी अहम जिम्मेदारी यहां पर आ चुकी है कि वाकई में प्रेशर उन पर बहुत ज्यादा आ गया है।
जी बिल्कुल, ऐसे में सुप्रीम कोर्ट ने तो अपनी तरफ से इंटरवीन करने की कोशिश की थी।
हम्म।
सुप्रीम कोर्ट ने चार सदस्यीय एक पैनल बनाया था कि जिसके जरिए उसमें किसान भी आ जाएगा, उसमें एक्सपर्ट भी आ जाएगा और उसमें सरकार का भी पक्ष आ जाएगा। सारे पक्ष को मिलाकर जो एक उसका जो रिजल्ट निकलेगा उसके तौर पर आगे की रणनीति डिसाइड होगी।
जी।
लेकिन किसानों ने सिरे से नकार दिया।
हम्म।
किसानों ने कहा कि जो बाकी पैनलिस्ट हैं वो तो पहले से ही सरकार की तरफ लीन दिखते हैं, तो जब सरकार की तरफ ही वो लीन दिखते हैं, जब उनकी मंशा ही वही है, तो ऐसे पैनल का वो लोग बहिष्कार करते हैं।
जी।
हालांकि वो लोग कह रहे हैं कि हम सुप्रीम कोर्ट का तो सम्मान करते हैं, लेकिन इस फैसले को हम नहीं मानते, क्योंकि उनका कहना है कि हम सुप्रीम कोर्ट के पास गए ही नहीं।
हम्म। जी। हम्म।
तो सुप्रीम कोर्ट ने भी फिर वही किया, सुप्रीम कोर्ट ने भी अपने आप को पीछे कर लिया।
हम्म।
अब सुप्रीम कोर्ट ने पीछे कर लिया, लड़ाई फिर वही हो गई, सरकार बनाम किसान।
हम्म।
किसान सड़कों पर है, शांतिप्रिय ढंग से आंदोलन कर रहा है, लेकिन इससे भी तमाम परेशानियां जो हैं वो बढ़ती जा रही हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि किसान सड़कों पर है तो सरकार की जो सिरदर्दी है वो कम है कि चलिए ठीक है वो सड़कों पर है, ऐसा कतई नहीं है। जो एक सिटी डेवलप कर ली गई है, इससे जो हाईवेज जाम है, जो तमाम जो बॉर्डर सील एक तरीके से उसको ब्लॉक ही बोलेंगे, ब्लॉक हो चुके हैं, वहां से इतने सकरे रास्ते हो गए हैं कि कई कई घंटों का जाम लगा हुआ है।
जी। हम्म। हम्म।
तो इससे दिल्ली वासी, नोएडा वासी और गाजियाबाद जो लोग अप डाउन करते हैं या लोग जो आते जाते हैं, उनको भी तमाम तरीके की परेशानियों का सामना कर, सामना करना पड़ रहा है।
बिल्कुल, जिस तरीके से आप बता रहे हैं एनसीआर के लोग काफी परेशान हैं। आप ये सोच सकते हैं कि जब इसकी मॉक ड्रिल हुई थी, जिस तरीके से किसानों ने अपनी रैली की मॉक ड्रिल दिखाई थी, तो उसमें करीब करीब साठ हजार ट्रैक्टर वहां पर शामिल हुए थे।
बिल्कुल
तो आप ऐसे में सोच सकते हैं कि वो तो एक मॉक ड्रिल थी, एक नमूना पेश किया गया था, लेकिन अगर वही नमूना 26 जनवरी को पेश किया जाता है तो ये हमारे दर्शकों तक अहम जानकारी पहुंचाना जरूरी हो जाता है, क्योंकि जो दर्शक हमें देख रहे हैं वो इस बात को जरूर सोच रहे होंगे, जो एनसीआर में नहीं रहते हैं, कहीं बाहर रहते हैं, वो टीवी पर देखते हैं कि कितनी संख्या है।
बिल्कुल जी।
लेकिन काविंद्र, आप तो ग्राउंड जीरो पे बिल्कुल जाते हैं, वहां पर कवरेज भी करते हैं, तो ऐसे में आपने तो देखा ही होगा कितनी जनसंख्या है वहां पर किसानों की। अगर रैली होती है तो आपका अनुमान क्या है, कितनी संख्या रहेगी?
अगर रैली होती है तो रैली लाखों का जो हुजूम है, लाखों में गिना भी नहीं जा सकता कि वो कितने लाख होंगे, क्योंकि अभी कोई अनुमान लगाना बहुत मुश्किल है। इसलिए क्योंकि किसान जिस तरीके से बढ़ रहे हैं वो एक सोच से परे चीज है।
जी।
जिस तरीके से एक सिटी डेवलप हुई है, जिस तरीके से इतने टेंट हैं जितने लोगों की संख्या हम सोच सकते थे। हम सोच सकते थे कि इतने हजार किसान होंगे, उस जगह पर उतने हजार वहां पर टेंट दिखाई दे रहे हैं।
हम्म।
तो ऐसा लग रहा है कि अपने आप में एक शहर जो है, शहर बसता जा रहा है यहाँ पर।
हम्म।
अब जब शहर बस रहा है, अब ये पूरा शहर, इसको इस तरीके से समझेंगे हम कि अगर पूरा एक शहर जो है उठ के कहीं पहुंच जाता है तो संख्या आप समझ सकते हैं कितनी ज्यादा होगी।
हम्म। जी। हम्म। बिल्कुल।
तो जो ये तमाम जो शहर से बस गए हैं, अगर ये पहुंच जाते हैं दिल्ली तो संख्या बहुत ज्यादा हो जाएगी, जिसको संभालना बेहद मुश्किल है। Delhi Police के लिए तो बहुत मुश्किल है, क्योंकि सरकार तो है अपनी जिम्मेदारी निभा रही है। सरकार कह रही है कि इसको नहीं करने देंगे, इसको रोक दीजिए, रैली को मत करिए, आप इसको अलग ढंग से कर लीजिए।
जी।
किसान भी हालांकि पीछे हटे, किसान भी कह रहे हैं कि चलिए हम मार्च पास कर लेंगे, लेकिन कुछ किसान अभी भी ट्रैक्टर रैली पर अड़े हुए हैं।
जी।
तो स्थितियां जो हैं वो अभी भी लगातार बनी हुई। लेकिन जो लंबा समय बीता है ना प्रद्युम्न, जो किसान आंदोलन को लगभग दो महीने होने जा रहे हैं, तो ये दो महीने का जो लंबा वक्त है ना, इससे क्या हुआ है कि विदेशी मीडिया की नजर भी इस आंदोलन पर है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
अगर 26 जनवरी पर कुछ बड़ा ऐसा होता है विशाल का, तो विदेशी मीडिया भी इसको पूरा कवर करेगा, और जब विदेशी मीडिया कवर करेगा तो इसमें देश की कहीं ना कहीं साख जो है वो डाउन जरूर होती है, क्योंकि हम लोग एशिया में अभी सुपर पावर बन चुके हैं, लेकिन पूरे विश्व का सुपर पावर बनना है हमको।
हम्म।
और जब विश्व का सुपर पावर बनने की किसी देश की मंशा होती है, और ऐसे में उस देश की इस तरह की तस्वीरें आती हैं कि वहां पर किसान आंदोलित हैं और पूरा एक जो ये हेडक्वार्टर है, ये देश का हेडक्वार्टर दिल्ली को मानेंगे, हेडक्वार्टर पर ही अगर किसान घेराव कर देते हैं तो ऐसे में देश की साख पे बहुत गहरा असर पड़ता है।
जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल, जिस तरीके से आपने बताया किसी भी देश की नींव देखी जाती है कि नींव कितनी मजबूत है, और ये बात किसी से नहीं छुपी है कि भारत की नींव उनके किसानों में है, क्योंकि क्योंकि यहाँ पर किसानों को अन्नदाता का नाम दिया गया है कि अन्नदाता का मतलब होता है जो हमें अन्न देता है, उसको पूजा भी जाता है।
बिल्कुल
लेकिन बाहर की जो मीडिया है, बाहर के लोग जो लोग हैं, वो अगर ये चीज़ देखेंगे तो कहीं ना कहीं थोड़ा स्थिति तो डामाडोल हो जाती है। लेकिन ऐसे में किसान को भी चीज़ समझनी चाहिए कि ऐसा कुछ ना करें जिससे हमारी देश के ऊपर कोई बात बने, और सरकार भी इस चीज़ पर मंथन करे कि ऐसी कुछ व्यवस्था निकाली जाए जिससे दोनों का समझौता हो जाए, बातचीत सही तरीके से हो जाए। लेकिन सबसे बड़ी बात यह रहेगी कि कुछ ही दिन बचे हैं 26 जनवरी में। अब देखने वाली बात यह रहेगी कि इस पर किसान क्या सोचते हैं, किस तरीके से रैली निकाली जाती है, और सबसे बड़ा सवाल अब भी यही है कि Delhi Police इस स्थिति को कैसे संभालेगी।
जी बिल्कुल। देखिए, देश जो है हमारा वो कृषि प्रधान देश है। यहाँ इस देश के अंदर कृषि नहीं है, कृषि के अंदर देश है।
जी। जी।
तो ऐसे में जब खुद जो इस देश की जो आत्मा है, जो किसान है, वो खुद ही सड़कों पर आ जाता है।
जी।
जय जवान जय किसान इस देश का नारा है। और ऐसे में जब किसान ही सड़कों पर बना हुआ है, सरकार एक तरफ है, किसान एक तरफ है, अब Delhi Police बीच में फंस गई है।
बिल्कुल।
यहाँ जो फंसने की स्थिति है, जो हम बार बार जो जिक्र करते थे कि डेडलॉक की स्थिति बन गई है, दोनों जो पक्ष हैं वो एक कदम भी पीछे नहीं हटना चाहते।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब जो फंसा है वो है Delhi Police.
बिल्कुल।
अब Delhi Police को समझ नहीं आ रहा है कि वो करे कैसे, क्योंकि कानून व्यवस्था ऐसे में संभालना वाकई बहुत मुश्किल है। तो इसमें जो Delhi Police जो फंसी हुई है उसको देख, उसकी जो परेशानियां हैं उसको समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि सरकार तो किनारा कर लेगी, अगर स्थिति बिगड़ी सरकार पूरी बात पुलिस पर डाल लेगी, जांच बैठेगी, एसआईटी बैठेगी, तमाम तरीके की चीजें बैठ जाएंगी।
जी। हम्म। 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 बिल्कुल। हम्म।
लेकिन किसान को हानि हो सकती है और Delhi Police जो फंसी हुई है वो कैसे निकलेगी इस भंवर से, ये देखना बहुत अहम होगा।
हम्म।
किसानों ने आज सिंघू बॉर्डर के पास जो मंत्रम रिजॉर्ट में जो बैठक हुई उसके बाद किसानों ने अपना रुख साफ स्पष्ट कर दिया। उन्होंने कहा कि ट्रैक्टर रैली हम निकाल कर रहेंगे, इसमें कोई शंका नहीं होनी चाहिए। हालांकि और बाकी जगहों के किसान ने कहा कि चलो ठीक है मार्च कर लेते हैं, बाकी कुछ लोग बोले, लेकिन वहां के किसानों ने साफ कर दिया कि ट्रैक्टर रैली तो निकल कर रहेगी।
हम्म।
आउटर रिंग जो एरिया है वहां पर हम ट्रैक्टर रैली निकालेंगे। कल सरकार के साथ एक बैठक होने वाली है, उस बैठक के बाद आगे की रणनीति तय होगी। संयुक्त पुलिस आयुक्त एस एस यादव उत्तरी, उन्होंने कहा कि बैठक विफल रही, लेकिन बातचीत का दौर ऐसा नहीं है कि थम गया है। Delhi Police के साथ किसानों की दोबारा से और आगे बात जरूर होगी। प्रद्युम्न, अब इस पर अगर हम खत्म करने से पहले एक बात अगर इसमें जानने की कोशिश करें कि अब जो Delhi Police भी इसमें जो ये पूरा जो फिल्म चल रही है इसमें Delhi Police भी एंट्री मार चुकी है, इसमें सबसे ज्यादा नुकसान किसका होने वाला है?
हम्म। जी। जी। देखिए, नुकसान अभी तक किसान का जो हो रहा है सो हो रहा है, सरकार का हो रहा है, राजस्व का हो रहा है, लेकिन अब जो स्थिति में आपने भी बताया, मैंने भी बताया कि Delhi Police उस दलदल में इस तरीके से फंस गई है कि वो ना ये इधर का रही ना इधर की रही, अब उसको स्थिति संभाल ली है यहाँ पर, क्योंकि उसके ऊपर अहम जिम्मेदारी आ गई है। तो Delhi Police इससे निपटेगी कैसे, किस तरीके से बीच का रास्ता निकालेगी कि वो रैली आराम से वहां से निकल जाए, ये जरूर देखने वाली बात हो जाएगी।
बिल्कुल।
तो फिलहाल के लिए इतना ही, बने रहिए आप News World India के साथ। नमस्कार।